Hello friends, today's we are going to start my topic company शैली। ओके, आज हम कंपनी शैली के बारे में पढ़ेंगे, डिस्कस करेंगे। कंपनी शैली हमारा जो आधुनिक काल के अंतर्गत आता है, कंपनी शैली आधुनिक काल के अंतर्गत आने के कारण इसका जो समय माना जाएगा वो 19 से 20 सेंचुरी या शताब्दी ले लीजिए। ओके फ्रेंड्स, अब इसमें हम देखेंगे कि इसमें देखिए ये चैप्टर बहुत ही छोटा है और इसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैं बहुत ही इजीली वे में आपको यहाँ पे राइट डाउन कराऊंगी और मुझे नहीं लगता है कि उसके अलावा आपको कुछ और एक्स्ट्रा मतलब देखना होगा। इससे एक या दो प्रश्न ज़रूर से ज़रूर ही आ सकते हैं। तो आप ये समझिए कि कंपनी शैली का जो आधुनिक काल का समय है वो 19 से 20 सेंचुरी के अंतर्गत आता है, लेकिन जो इसकी खोज हुई है मुख्यतः खोज हमारी करी है किसी पीसी मानक जी ने 1943। ओके, 1943 पीसी मानक। ओके, इन्होंने किसी शिवलाल चितेरे के मानक ने किसी शिवलाल चितेरे के चित्रों को देखा या खोजा। ओके, तो इनका इसकी खोज कब हुई? 1943 में पीसी मानक ने किसी शिवलाल चितेरे के चित्रों को देखा था। अब इसके बाद आपका आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका नामकरण। नामकरण से मीनिंग है कि इसका नाम कंपनी शैली या पटना शैली कैसे और क्यों पड़ा। इसको हम किसी एक एक शैली और से जानते हैं जिसका नाम है आपका पटना शैली। ओके, और सेकंड नेम कंपनी शैली। देखिए पटना शैली क्यों? क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी का जो हमारा आपका रेजिडेंशियल एरिया या अधिकारियों की कोठी या बैठकें जो भी होती थी वो हमारी पटना पटना के अंतर्गत आता था। वो क्षेत्र हमारा जो आता था वो पटना के अंतर्गत आता था। लेकिन अब ऐसा तो नहीं कि कोई भी चीज़ अगर डेवलप हुई तो हम उसको एक एक ही जगह संजो कर रख सकते हैं, ऐसा तो नहीं है। उसी तरीके से ये जो हमारी पटना शैली थी ये भी हर जगह आप ये समझिए आपकी जो भी डायरेक्शन है, ठीक है, पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण, ये तीनों सॉरी चारों दिशाओं में फली फूली। आपका महाराष्ट्र ले लीजिए, राजस्थान ले लीजिए, तंजौर ले लीजिए, इन ये सारी जगहों पे आपकी कंपनी शैली विकसित हुई। तो इसलिए, और यहाँ पर किसका प्रभाव था? यहाँ पर यूरोपियन यानी आपके ब्रिटिशियन जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी थे उनका प्रभाव था, जिसके कारण पटना शैली की अपेक्षा कंपनी शैली हमारे लिए अधिक सुटेबल रहा कहने के लिए या उसको पहचानने के लिए, जानने के लिए। और ये जो आप ये कह सकते हैं कि ये जो लाइन है ये किसने कही, ये मिसेस अर्चर द्वारा कही गई है कि मतलब इसको सिर्फ पटना शैली कहना एक इजी या एक सही, आप कहते हैं ना कि सही वर्ड्स नहीं होगा कि ये सिर्फ पटना कलम या पटना शैली है। इसके बाद आपका आता है चित्रकार। चित्रकार में देखिए कि यहाँ पे सेवक राम, सेवक राम का नाम आता है। सेवक राम कहाँ के थे? इससे ये भी एक क्वेश्चन बन सकता है कि सेवक राम कहाँ के थे? सेवक राम बंगाल के मुर्शिदाबाद से थे। मुर्शिदाबाद से और कौन था? क्षितिनाथ मजूमदार थे। तो इस तरीके से आप को रिलेट करके उसको याद कर सकते हैं कि सेवक राम कहाँ के थे? मुर्शिदाबाद के। और मुर्शिदाबाद कहाँ पड़ता है आपका? बंगाल। ठीक है, अब ये कब आए हैं? 1770 में। मतलब ये थे बंगाल के, लेकिन पटना में इसलिए आए क्योंकि वहां पे आर्थिक जो तंगी के कारण, जो भी उनका आ, कहते हैं ना कि परिस्थितियां खराब होने के कारण जो भी कलाकार थे वो इधर उधर कहीं ना कहीं अपने जीवन शैली को यापन करने के लिए चले गए। तो सेवक राम मुर्शिदाबाद से कहाँ आ गए? पटना आ गए। और ईश्वरी प्रसाद, ईश्वरी प्रसाद को हम एट लास्ट आर्टिस्ट के नाम से भी हम कह सकते हैं कि इस शैली का सबसे आखिरी कलाकार कौन हुआ? ईश्वरी प्रसाद। अब एक नाम आता है हुलास लाल। क्या नाम आता है? हुलास। अब देखिए हुलास लाल के जो चित्र थे वो लीथो में हमारे लिए यूज होते थे, लीथोग्राफी। ओके, तो मतलब according to this this chapter Sevak Ram, Ishwariya Prasad, Hulas Lal is the most important artist in this chapter. Okay, अब इसके बाद और भी चित्रकार थे, ऐसे ही नहीं कि इन तीन ही कलाकार के अंतर्गत ये ये शैली इतनी ज्यादा विकसित हो गई। इसके अंदर आपके आते हैं गोपाल चंद्र, फकीर चंद्र, झुमक लाल, लाल चंद्र, जयराम दास। ओके, गोपाल चंद, फकीर चंद, झूमकलाल, लालचंद और जयराम दास, ये आपके आर्टिस्ट हो गए। अब इसमें एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड आता है लोधी कटरा। लोधी कटरा क्या था? जिस तरीके से हम एक कम्युनिटी में हम कहीं ना कहीं रहते हैं तो उस कम्युनिटी को एक नाम दे दिया जाता है, उस नाम से वो कम्युनिटी या आपका एरिया एक आ, मतलब कहते हैं ना कि लोगों के संपर्क में आता है कि यहाँ पे एक ऐसी चीज़ मिलती है, जैसे कि Punjabi area, Muslim area, Christian area. तो उसी तरीके से इन सभी आर्टिस्ट ने जहाँ पर एक आर्टिस्ट का दल रहता था, गढ़ रहता था, वहां पे उसको किस नाम से पुकारा जाने लगा? लोधी कटरा। ये एक पटना का, पटना में कलाकारों का मोहल्ला था या अपनी लैंग्वेज में एरिया था, जैसे आप लोगों को लर्न हो। लोधी कटरा पटना में कलाकारों का एक मोहल्ला था जो कि कंपनी शैली के चित्रकार थे। अब इसके बाद यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आपका आता है चित्रण कार्य। चित्रण कार्य या आपका यहाँ पे किस तरीके के चित्रका चित्रकारी हुई है, कैसे चित्र बनाए गए हैं। तो पहली बात तो ये किसका मिश्रण है? मुगल और यूरोप के मिश्रण से बनी है आपकी कंपनी, यूरोपीय शैली के मिश्रण से बनी है आपकी कंपनी शैली। क्यों? क्योंकि ये एक भारतीय शैली थी, ठीक है, उसमें भारतीय सांस्कृतिक आपके देवी देवताएं, धार्मिक चित्र बनते थे। लेकिन जब इसमें ब्रिटिशियों का कहते हैं ना कि एक दबदबा हो गया, तो उन्होंने उसमें यूरोपीय शैली को मिलान करके एक नई शैली का विकास किया, वो हमारी कहलाती है कंपनी शैली। इसलिए अगर ये क्वेश्चन बनता है कि कंपनी शैली किसके किसके किस शैली के मिश्रण से बनी, तो वो मुगल और यूरोपीय चित्र शैली। ओके, तो यहाँ पे आपका चित्रण कार्य जो था वो आपका था, सबसे पहले कौन से चित्र बनते थे, कैसे चित्र बनते थे, तो भारतीय और यूरोपीय जनशैली के चित्र बनते थे। भारतीय व यूरोपीय जनजीवन से रिलेटेड चित्र बनते थे। अब यूरोपीय जनजीवन से रिलेटेड कैसे, जैसे कि अपने में तो धार्मिक देवी देवताओं के चित्र हो गया, एक तरीके के कहते हैं ना फ्यूजन डालना, ठीक है। तो इन्होंने अपना यूरोपीय जनजीवन जैसे कि डांस करना है, ड्रिंक करना है, चेयर पे बैठ के सॉन्ग सुनना है, या बहुत सी मतलब एक रॉयल्टी फीलिंग कि उसे एक रिलेट कर, कर सकते थे कि हाँ ये एक ब्रिटिश चित्रकारी है या यूरोपीय चित्रकारी है या यूरोपीय जीवन शैली है जो कि कंपनी शैली में आई है। क्यों? क्योंकि भाई कंपनी शैली इसलिए था कि जो कि ईस्ट इंडिया के जो अधिकारी थे वो और भी जगहों पर थे, और भी जगह रहते थे, तो उनका जो ये चित्रों का जो फिरका जिसे कहा था, कहा जाता था या सेट्स के सेट्स रहते थे, उनको आयात निर्यात किया जाता था, ठीक है। तो उनसे भाई अपने जो भी हम जैसे अब ये चित्रकार थे तो वो उन्हें खुश करने के लिए काम करते थे, ओके, तो वो उन्हीं के अकॉर्डिंग चित्रों को बनाते थे। अब आपका आता है इसमें विशेषताएं, ठीक है। विशेषता, विशेषता इसमें क्या है आएगी, विशेषता आएगी इसमें सबसे पहले क्या होता था, ऑयल कलर यूज होता था और वाटर कलर, ऑयल वो वाटर कलर यूज होता था। इसमें टेम्परा का यूज नहीं हुआ है, ओके, इसमें टेम्परा का यूज नहीं हुआ, ऑयल एंड वाटर कलर का यूज हुआ। रेखाएं जो थी वो महीन बनने लगी थी, बहुत ही ज्यादा महीन थी, रेखाएं महीन बनने लगी थी। लेकिन एक चीज और, रेखाएं महीन बनने लगी थी लेकिन इनका यूज बहुत ही कम हो गया था, आप समझिए ना के मात्रा में हो, होने लगा था। और इसमें क्या लगाया जाता था, परदाज। परदाज आपको पता है कि छाया व प्रकाश, ठीक है, लाइट एंड डार्क शेड जो रहता था, छाया व प्रकाश का यूज होता था। तो विशेषता में ऑयल कलर, वाटर कलर, रेखाएं महीन लगी बनने लगी थी लेकिन इनका यूज कम था। परदाज लगाया जाता था, ये इसकी विशेषताएं हो गई। यूरोपीय जनजीवन, यूरोपीय और भारतीय जनजीवन शैली से रिलेट करके चित्र बनते थे, जिसमें कि आपके धार्मिक भी आ गए और अधिकारियों के आपकी जीवन जीवन से रिलेटेड चित्र भी यहाँ पर बने। अब खोज, नामकरण, चित्रकार और जो पटना का मोहल्ला था, विशेषता, ये सारी चीजें हमारी इंपॉर्टेंट है। अगर हम एक तरीके से देखा जाए तो देखिए कला एक ऐसा विषय है कि हर जगह, चाहे आपका घर हो, हमारा घर हो, वहाँ पे एक छोटी सी छोटी चीज़ भी अगर हम उस चीज़ को डेकोरेट करते हैं तो कला का कहीं ना कहीं उसमें आ, मतलब कहते हैं ना कि एक आ, अब मुझे वो वर्ड नहीं याद आ रहा, लेकिन हाँ, कला आप जिस जगह देखेंगे वहाँ आपको दिखाई देगी, जो उस चीज़ को समझता है, चाहे वो डेकोरेशन से रिलेटेड हो, आपकी किचन से रिलेटेड हो, आपके खाने से रिलेटेड हो, हर एक जगह में कला का एक अपना ही महत्व है। इसीलिए हम एक सिंपल शब्दों में कह सकते हैं कि art is a backbone of the nation. कि एक ये जो ड्राइंग है ये हमारी एक आ, कहते हैं ना कि वर्ड का एक रीढ़ की हड्डी है कि जिसके कारण ये समाज, ये आ, ये आपका घर या ये जो भी चीज़ें हैं वो एक बहुत ही अच्छे तरीके से हम उसको सुसज्जित कर सकते हैं। हाँ, एक एक चीज़ इसमें और कि आ, इस टाइम पे भाई ब्रिटिशियन अधिकारी थे, ठीक है, ये आप सभी जानते हैं कि इसमें ब्रिटिशियन अधिकारी थे। तो यहाँ पे दो चित्रकार ब्रिटिश, ठीक है, दो ब्रिटिश चित्रकार जिनका नाम था टिली कैटल, टिली कैटल, थॉमस डैनियल, ठीक, टिली कैटल व थॉमस डैनियल ये भारत का भ्रमण करने आए थे। ओके, ये भारत का भ्रमण करने आए और इन्होंने भी अपनी चित्रकारी में एक फ्यूजन डाला। उन्होंने भारतीय संस्कृति को लिया अपने चित्रों में, उन्होंने भारतीय संस्कृति को लेकर या भारतीय धार्मिकता या उनके चित्रों से प्रभावित होकर अपनी यूरोपीय शैली के चित्र बनाए। और ये दोनों क्या बनाते थे आपके लैंडस्केप, ठीक है, ये लैंडस्केप आर्टिस्ट थे। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अगर देखा जाए तो ये हमारा एक बहुत ही कम शब्दों में हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। ओके, खोज हमारा पीसी मानक द्वारा, नामकरण पटना और शैली, पटना शैली और कंपनी शैली, चित्रकार सेवक राम है, ईश्वरी प्रसाद, हुलासलाल, गोपाल फकीर, झूमकलाल, लालचंद्र और जयराम। ठीक है, मेरे अकॉर्डिंग ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आपको याद करने। अब इसमें आता है आपका फिरका, ठीक, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है कि फिरका किसे कहा जाता है। फिरका एक चीज होता है, सेट्स के सेट्स बनाए जाते हैं, फिरका सेट्स के सेट्स बनाए जाते हैं, सेट्स के सेट्स बनाए जाते हैं। माप इनकी होती है eight by six inches and twenty two by sixteen inches. Okay, तो ये आपको समझ में आ रहा होगा कि एट बाई सिक्स है तो छोटा है और twenty two by sixteen inches है, बड़े हैं। सबसे ज्यादा प्रचलन में ये रहता था, क्यों? इसलिए ज्यादा प्रचलन में रहता था ताकि इसको एक्सपोर्ट इंपोर्ट करने इंपोर्ट करने में, कैरी करने में इजीली वे में हम इसको एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा सके। इसलिए कहने को देखा जाए तो ये हमारा सबसे ज्यादा प्रचलन में था एट बाई सिक्स। और इसमें चित्रों की क्वांटिटी कितनी होती थी, number of number of figure टेन, ट्वेल्व और फोर्टीन, ठीक है। तो ये आपकी क्वांटिटी हो गई। तो नंबर ऑफ फिगर टेन, ट्वेल्व, फोर्टीन, आपका मेजरमेंट उस जो फिरका या सेट्स के सेट्स रहते थे उनका क्या रहता था, eight by six, six inches and twenty two by sixteen inches. तो आपका ये भी एक तरीके से मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड है कि इससे भी एक क्वेश्चन डेवलप हो सकता है कि फिरका किसे कहा जाता है। तो फिरका एक छोटी सी किताब आप समझिए कि जब हम छोटे थे तो हम जाते थे, तो जैसे कि बनारस वगैरह जाओ तो वहाँ पे छोटी छोटी सी बुकलेट मिलती थी जिसमें उन वहाँ के सारे मंदिरों के बारे में लिखा भी रहता था, चित्र बना रहता था। अब इसमें लिखा रहता था नहीं लिखा रहता था I don't know, लेकिन हाँ चित्र बनते थे, ठीक है। तो आप उसी से अंदाजा लगाइए कि वैसा ही कुछ यहाँ पे मतलब बनता होगा कि जिसे हम फिरका कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। इस तरीके से हमारा ये आज का चैप्टर फिनिश होता है और I hope so कि आपको ये चैप्टर समझ में आया होगा और आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर राइट कर रहे होंगे तो आप राइट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट लेके आपके आप अपने बाद में नोट्स अपने डेवलप कर लीजिए, बना लीजिए। और इसी के साथ बहुत बहुत thank you और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Thank you so much.